नमस्कार दोस्तों, मैं आपके अपने चैनल वैदिक ज्योतिष में आपका स्वागत करता हूं। प्यारे दर्शकों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल का आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं makar sankranti में किस वस्तुओं का दान करने से कौन से ग्रह का दोष दूर होता है। ज्योतिष के अनुसार जब सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करता है तो उस दिन makar sankranti कही जाती है। इसे बहुत सी जगह तिल संक्रांति के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इसी दिन भगवान शनि ने अपने पिता सूर्य नारायण की पूजा तिल से करी थी, इसीलिए इसे तिल संक्रांति भी कहा जाता है। इस दिन हमें तिल का दान अवश्य करना चाहिए, इससे हमें अक्षय दान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, इसी को उत्तरायण भी कहा गया है। दोस्तों, makar sankranti के दिन पवित्र नदियों में स्नान कर तिल का दान करना बहुत ही शुभ माना गया है। सूर्य ग्रह के दोषों को दूर करने के लिए आपको इस दिन गुड़, घी, आटा और काली मिर्च का दान करना चाहिए। चंद्र ग्रह के विकारों को दूर करने के लिए आपको इस दिन कपूर, घी, दूध, दही का दान करना चाहिए। मंगल ग्रह के दोषों को दूर करने के लिए आपको शहद का दान, गुड़ का दान, लाल कपड़े का दान या फिर लाल चंदन का दान आप कर सकते हैं। बुध ग्रह के दोषों को दूर करने के लिए आप धनिया या फिर शहद या हरी मूंग का दान कर सकते हैं। बृहस्पति ग्रह के विकारों को दूर करने के लिए आप इस दिन केले का दान करें, पीली दाल का दान कर सकते हैं, शहद का दान कर सकते हैं या फिर हल्दी का दान करें। शुक्र ग्रह के दोषों को दूर करने के लिए आप आलू, इत्र या फिर मिश्री का दान करें। दोस्तों, शनि ग्रह के लिए आप सफ़ेद तिल या काला तिल या फिर अदरक का दान करें, इससे आपके सभी दोष दूर हो जाएंगे। दोस्तों, यह वस्तुओं का दान करने से सभी ग्रह के दोष दूर हो जाते हैं और उन्हें अक्षय पुण्यों की प्राप्ति होती है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, धन्यवाद। जय माता जी।